आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करने जा रहे हैं जो होती तो हम सब के घर में है, लेकिन उसके गुण और उसके उपयोग के बारे में हम सब बहुत कम जानते हैं। नमस्कार, मैं हूं रवि वर्मा और मेरे साथ आप देख रहे हैं हेल्थ अवेयरनेस और एजुकेशन का चैनल Golden Health. तो ये चीज़ आखिर क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि यह चीज़ है हमारी केसर यानी सैफरन, जिसके सौंदर्य प्रसाधनों के उपयोग के रूप में तो हम इसे आदिकाल से प्रयोग करते आ रहे हैं। हल्दी, चंदन और केसर का जो घोल होता है उपटन के रूप में प्रयोग किया जाता है या सौंदर्य प्रसाधनों में उसका क्रीम के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो यह सौंदर्य को कई गुना बढ़ा देता है। हम इस बारे में भी जानते हैं कि खीर के स्वाद को, भोजन के स्वाद को यह काफ़ी बढ़ा देता है, लेकिन हम इसके मेडिसिनल गुणों से बिल्कुल भी अनभिज्ञ हैं। आज हम जैसी स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं, जीवन में आपाधापी मची हुई है, तो इस बारे में हमें पहले जान लेना चाहिए कि एंग्जाइटी और डिप्रेशन आज के समय में अधिकांश लोगों को रहता है और दुनिया ने इस केसर की ताकत को इतना पहचाना है कि जो विश्व में सबसे बड़ी एंटीडिप्रेसेंट दवाई होती है, एंटी एंग्जाइटी दवाई होती है, हमारी केसर उसका मुकाबला कर सकती है और उससे भी ज़्यादा फ़ायदा दे सकती है। एक फ़ायदा केसर का और ये होता है कि उन दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट बहुत गंभीर होता है, जबकि हमारी केसर का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, बल्कि साइड बेनिफिट होता है। इंटरनेशनल मेडिकल जर्नल्स जैसे जर्नल ऑफ फाइटोमेडिसिन्स ने रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल के बाद यह फाइंडिंग दी है कि हमारी यह केसर यानी सैफरन दुनिया की number one anti depressant, anti anxiety दवा है। जैसे जब आप डिप्रेशन का इलाज कराने डॉक्टर्स के पास जाएंगे तो वो आपको जो एंटीडिप्रेसेंट या एंटी एंग्जाइटी दवा देंगे तो उससे आपको लिबिडो, नींद ना आने की शिकायत यानी इंसोम्निया, फटीग, ओबेसिटी जैसी बहुत सी चीज़ें साइड इफ़ेक्ट्स के रूप में इनाम में मिल जाती हैं। लेकिन अगर आप केसर का उपयोग करेंगे तो ये सारे साइड इफ़ेक्ट से आप बच सकते हैं। केसर का असर इतना जादुई होता है कि अगर कुछ दिनों तक हम इसे थोड़ी-थोड़ी देर के लिए सूंघते भी रहें तो हमारा माइग्रेन, हमारे डिप्रेशन और इंसोम्निया यानी नींद न आने की बीमारी जो है वो चमत्कारिक रूप से ठीक हो जाएगी।
आजकल अक्सर ऐसा होता है कि नींद ना आने की शिकायत बहुत लोगों को हो जाती है और वह नींद की घातक दवाएँ लेना शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर वो केसर को लगातार सूंघते रहें या उसके दो तीन थ्रेड को आधे कप गर्म पानी में घोलकर नियमित उसका सेवन करेंगे तो उनकी यह शिकायत कुछ ही समय में दूर हो जाएगी। यूएसडीए यानी United States Department of Agriculture ने यह पाया है कि केसर यानी सैफरन में विटामिन बी सिक्स, विटामिन सी और हार्ट हेल्दी एंटीऑक्सीडेंट इतनी अच्छी मात्रा में होते हैं कि यह दिल की सेहत को भी बहुत अच्छा रखती है। हमारी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स यानी एंडोर्फिन्स को भी ये केसर बढ़ाता है। इनमें सबसे प्रमुख होता है डोपामीन, जो हमारे उत्साह के लिए, हमारे सेटिस्फेक्शन के लिए, हमारे एक्साइटमेंट के लिए ज़िम्मेदार होता है। जब डोपामीन का लेवल बढ़ता है तो हम बहुत सेटिस्फाइड महसूस करते हैं, खुश महसूस करते हैं और यही एक कारण है कि जिससे हमारी सेहत सुधरती है, हमारा डिप्रेशन कम होता है, हमारी एंग्जाइटी कम होती है और बहुत तरह की जो एक्टिविटीज़ हमारे शरीर में होनी चाहिए वह बढ़ जाती हैं। केसर न सिर्फ डोपामीन को बढ़ाता है यानी हमारे हैप्पी हार्मोन को बढ़ाता है, बल्कि ये हमारे ब्लड वेसल्स की जो क्लॉगिंग होती है यानी जो उसमें ब्लॉकेज आना होता है उसको भी धीरे-धीरे करके दूर कर देता है, जिससे हमारी बहुत सारी शरीर की जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें इजाफा हो जाता है और इसका असर ये होता है कि हम हार्ट अटैक से अपने आप को बचा सकते हैं। केसर को अगर हम हल्दी के साथ मिला लें तो इसका असर कई गुना बढ़ जाता है। आपने सुना ही होगा कि हल्दी, चंदन और केसर इसका जो पेस्ट होता है सौंदर्य प्रसाधन के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन हम अगर हम हल्दी और केसर को मिलाकर इसका सेवन करते हैं तो यह पूरी बॉडी का इन्फ्लेमेशन यानी कई तरह के रोगों को दूर करने में बहुत सहायक होता है और इसके जो गुण हैं केसर के वो हल्दी के साथ मिलकर कई गुना बढ़ जाते हैं। अब आइए ये जानते हैं कि हम इस केसर को कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहले एम्प्टी स्टमक अगर हम थोड़ी सी केसर की चाय, केसर की चाय कैसे बनाते हैं हम, केसर के कुछ थ्रेड डाल सकते हैं गर्म पानी में, जब उसका कलर आ जाए तो उसमें पिंच ऑफ टर्मरिक डाल सकते हैं यानी हल्दी डाल सकते हैं, दो पत्तियां पुदीने की डाल सकते हैं, स्वाद के लिए एक दो बूंद हम लेमन की डाल सकते हैं यानी नींबू की डाल सकते हैं। इससे जो केसर चाय बनेगी उसका प्रतिदिन खाली पेट अगर आप नियमित सेवन करते हैं तो आपकी हार्ट हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी। जिन लेडीज़ में पीरियड्स की समस्या होती है वो भी अच्छी हो जाएगी। लेकिन यहाँ एक बात ध्यान में रखने की है कि जिन लेडीज़ को पीरियड्स के दौरान ज़्यादा ब्लीडिंग की शिकायत है, कृपया वे केसर की चाय का उपयोग ना करें।
तो ये थी केसर के बारे में, यानी हमारे Saffron के बारे में कुछ बहुत गुणकारी चर्चा। उम्मीद है हमारे अन्य वीडियोस की तरह आपको यह वीडियो भी पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए और उन सभी तक इस वीडियो को पहुंचाइए जिनको इससे कुछ ना कुछ लाभ मिलने वाला है। हो सकता है वो आपके रिश्तेदार हों, हो सकता है वो आपके ग्रुप के लोग हों, हो सकता है आपके मित्र हों। Thanks for watching.